तो आज हम लोग पढ़ते हैं कुछ और भी नया सेंटेंसेस जो तो काश मुझे एक गर्लफ्रेंड हो जाए। यदि आप बोलते हैं तो इसे आप बोल सकते हैं I wish I had a girlfriend. काश मुझे एक गर्लफ्रेंड होती, तो इसे भी आप बोल सकते हैं I wish I had a girlfriend. तो दोनों का सेंटेंसेस सेम होता है इंग्लिश में। हे भगवान मुझे एक प्रेमिका दिला दे। यदि आप कामना करते हैं तो आप क्या बोलेंगे? O God get me a girlfriend. तो इस तरह से आप ईश्वर से कामना कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, हाय प्रिय दोस्त मुझे एक गर्लफ्रेंड दिलवा दो प्लीज़। तो इस तरह से आप अपने दोस्त को बोलते हैं तो आप बोल सकते हैं O dear friend get me a girlfriend please. तो इस तरह से आप अपने दोस्त को भी कह सकते हैं और इम्प्रेस कर सकते हैं। कोई किसी को भी इस तरह के सेंटेंस यदि आप बोलते हैं तो वो इम्प्रेस हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट, हे भगवान उसको मुझसे प्यार करवा दो। मतलब कोई लड़की है सामने और आप कामना करते हैं भगवान वो मुझसे प्यार करना शुरू कर दे, तो आप बोल सकते हैं O God make her fall in love with me, make her fall in love with me. तो इस तरह से आप इम्प्रेसिव सेंटेंसेस बोल सकते हैं इंग्लिश में। वो मेरे प्यार में पागल है, वो मेरे प्यार में पागल है। तो कोई लड़की है तो आप क्या बोलेंगे उसे? She is madly in love with me, मतलब वह मेरे प्यार में पागल है। उसको मुझसे प्यार हो गया है, मतलब कोई लड़की है और उसको आपसे प्यार हो गया तो आप बोल सकते हैं she has fallen in love with me, मतलब वो मेरे प्यार में पागल हो गई है, समझिए तो डूब गई। अब दूसरा है, मैं तेरे प्यार में दीवाना हो गया हूँ, तो आप इसे बोल सकते हैं I have fallen in love with you. तो ये था कुछ स्मार्ट सेंटेंसेस जो कहीं भी अपने फ्रेंड्स के साथ बोलकर किसी को भी इम्प्रेस कर सकते हैं। बार-बार देखने से आपको याद हो जाएगा और आप सीख जाएंगे कुछ smart sentences to impress your friends and colleagues. Thanks for watching this video. See you. Have a nice day and take care.